नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि SSC MTS और हवलदार का एग्जाम 5 जुलाई से स्टार्ट हो जाएगा। तो उसमें अब आपका जो ज़्यादा दिन का टाइम नहीं है, तो हम कोशिश करेंगे कि आपको जो है 10 से 15 दिन में ज़्यादा से ज़्यादा जो current Affairs दें जो आपको एग्जाम में हेल्प हो। ओके, तो दोस्तों चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और अच्छा अच्छा जो current Affairs दिए हैं आप लोग अच्छा से देखिए, लास्ट तक देखिए। और आप लोग यदि मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आपको जो है SSC MTS के रिगार्डिंग current affairs का और स्टैटिक जीके का और प्रैक्टिस जो है सेट भी आपको देंगे जो आपको एग्जाम में हेल्प हो। और, और आप लोग आप अपना एक अंदाज़ा जो है लगा सकते हैं कि आपको 25 में कितना स्कोर आता है। ओके, तो दोस्तों चलिए आपको ये इस वीडियो में current Affairs का क्वेश्चन दिए हैं तो आप लोग अच्छा से देख लीजिए और जो है रिपीट करके भी देख लीजिएगा जो आपको अच्छा से याद हो जाए। और इसका आप यदि जो पीडीएफ चाहेंगे तो आप टेलीग्राम चैनल पर आइए, आप सर्च कीजिएगा टारगेट, ये ऐसे करके टारगेट और अंडर स्कोर ये मतलब OFFICER करिएगा सर्च तो आपको मिल जाएगा। और आप आके वहाँ पे बोलिएगा कि सर current Affairs का पीडीएफ दीजिए, आपको वहाँ पे दे देंगे, आप लोग अच्छा से देख सकते हैं। ओके, तो दोस्तों चलिए हम लोग जल्दी से स्टार्ट करते हैं वीडियो को, देख लेते हैं इसमें पहला क्वेश्चन क्या है। और इसका जो है सभी क्वेश्चन दोस्तों बहुत ही अच्छा है। ओके, हाँ, तो आप लोग अच्छा से देखें। चलिए तो दोस्तों पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सोलर एविएशन फ्यूल का इस्तेमाल करने वाली दुनिया की पहली एयरलाइन कौन बनी है। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा स्विस ये एयरलाइंस जो है वो दुनिया की पहली एयरलाइंस बन गई है जो सोलर एविएशन फ्यूल का इस्तेमाल की है। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। और ये और ये आपका जो है current Affairs का बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अब चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो क्या कह रहा है कि मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस 2022 का आयोजन कहाँ हुआ। तो आपका जैसे ये ये आपका जो है मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस का क्वेश्चन बहुत ही आता है, आपका पहले भी बहुत ही आता था कि जैसे कि 2018 कहाँ हुआ, ये 19 कहाँ हुआ, 20 कहाँ हुआ, तो मतलब ऐसे करके हर साल आपका जैसे एग्जाम में आते रहता है। तो ये जो है 2022 वाला हो चुका है, कहाँ हुआ है, तो ये आपका जो है बार्सिलोना स्पेन में हुआ है। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। ओके, चलिए अब देखें आगे क्वेश्चन नंबर तीन। तीन नंबर क्या है दोस्तों कि भारत की तेईसवीं महिला ग्रैंड मास्टर कौन बनी है। ये मतलब ये चेस में शतरंज में जो होता है, ओके, मतलब जैसे कि ग्रैंड मास्टर बनती है तो ये जो है महिला बनी है। आप लोग जैसे कि पुरुष का नाम बहुत ही सुनते होंगे कि ये जो है मतलब उनहत्तरवां पुरुष कौन बना, सत्तरवां कौन बना, तो इसमें जो है महिला है। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा कि केमी महिला है, आपका जो है तेईसवीं भारत की महिला है, तो इनका जो नाम क्या है प्रियंका नुटक्की। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा, ये जो भारत की तेईसवीं महिला ग्रैंड मास्टर बनी है। चलिए अगला देखें हम लोग चौथा नंबर, ये चौथा नंबर क्वेश्चन क्या है दोस्तों कि हाल ही में सीडेक द्वारा बनाई गई परम गंगा सुपर कंप्यूटर को कहाँ स्थापित किया गया है। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं दोस्तों कि ये सीडेक के द्वारा सुपर कंप्यूटर बनाया जाता है, तो अभी मतलब जैसे हाल में बनाया गया है, इसका नाम क्या है परम गंगा, और इसको कहाँ स्थापित किया गया है, तो इसको जो है आईआईटी रुड़की में स्थापित किया गया। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। और ये सीडेक का पूर्ण रूप यदि आपसे पूछेगा तो सीडेक का पूर्ण रूप जो होता है centre for development of ये एडवांस्ड कंप्यूटिंग। ओके, और इसका ये मुख्यालय कहाँ है, ये आपका कहाँ पे स्थित है संस्था, ये आपका जो है पुणे महाराष्ट्र में। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। चलिए अब देखें अगला ये पाँचवा नंबर बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि एफ ए टी एफ, आप लोग जैसे न्यूज़ में बहुत सुनते होंगे, है ना, कि पाकिस्तान पे बैन लगा दिया है एफ ए टी एफ, मतलब जैसे इसमें रखा है जोन में, ग्रीन जोन जो है येलो जोन, है ना, आप लोग मतलब जैसे कि बहुत सारा सुनते होंगे। तो इसका एक मतलब अध्यक्ष बने हैं, ये जो है नया अध्यक्ष बने हैं एफ ए टी एफ का। तो ये आपका नया अध्यक्ष कौन बने हैं? टी राजा कुमार बने हैं। और ये आपके कहाँ के रहने वाले हैं? तो ये जो है सिंगापुर के रहने वाले हैं। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा, आपसे कहीं पूछे कि एफ ए टी एफ के नया अध्यक्ष कौन बने हैं, तो ये जो है टी आपका जो राजा कुमार बने हैं, ये सिंगापुर के रहने वाले हैं। और एफ ए टी एफ का पूर्ण रूप पूछे तो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स इसका सही आंसर होगा। तो आप लोग ये भी अच्छा से ध्यान में रखिएगा। ओके, हाँ, तो चलिए अब इसका थोड़ा सा देख लें कि ये आपका एफ ए टी एफ जो किसके लिए काम करती है। तो ये जो है एंटी मनी लॉन्ड्रिंग और एंटी टेररिज्म के लिए ये काम करती है। जो देश जैसे मनी लॉन्ड्रिंग का और टेररिज्म का जो काम करता है उसके अगेंस्ट ये फाइनेंशियल मतलब जैसे एक्शन जो है लेती है और जो है कुछ प्रतिबंध लगाती है। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। और इसका जो एफ ए टी एफ का नया अध्यक्ष जो टी राजा कुमार। ओके, चलिए अगला देखें, छठा नंबर। छठा नंबर क्या है दोस्तों कि हाल ही में किस देश ने सैन्य उपग्रह नूर टू का सफल परीक्षण किया है? तो ये जो है दोस्तों कौन सा देश है? ये आपका ईरान है, जो कि नूर टू का ये सफल परीक्षण किया है। और ये आपका कौन किया है? तो ये मतलब जैसे I R G C किया है। इसका पूर्ण रूप क्या है? ये इस्लामिक रिवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स है। ये आपका जो है ईरान की अंतरिक्ष संस्थान है, जैसे भारत का क्या है इसरो। ओके, मतलब जैसे इंडिया का है इसरो और मतलब उसी तरह आपका जो है ईरान का I R G C है। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। चलिए अगला देखें, सातवां नंबर क्या है दोस्तों, जी सेवन कृषि मंत्रियों की बैठक की मेजबानी कौन करेगा? तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? ये आपका जो है जर्मनी होगा। और अभी ये जी सेवन का बैठक भी अभी जो है चल रहा है, वो कहाँ पे? जर्मनी में चल रहा है, जहाँ पे प्रधानमंत्री मोदी वहाँ गए हैं। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। और आपसे ये भी पूछे कि जी सेवन का बैठक कहाँ हुआ, तो वो जो है जर्मनी में हुआ है। ओके, हाँ, चलिए आठवां नंबर क्या है कि ये गैर कामकाजी महिलाओं के लिए आमा योजना और छात्राओं के लिए वाहिनी योजना किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? तो यह किसने किया है दोस्तों? तो ये आपका जो है सिक्किम शुरू किया है। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। आइए अब देखें हम लोग अगला क्वेश्चन नंबर नौ, नौ नंबर क्या है दोस्तों, आ, मतलब हाउस वर्क इज वर्क योजना किस बैंक ने शुरू किया है? तो दोस्तों ये जो है कौन सा बैंक किया है शुरू आपका हाउस वर्क की वर्क योजना, तो ये जो है एक्सिस बैंक शुरू किया है। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। ओके, ये जैसे कि योजना टाइप का भी आता है कि इस नाम से योजना कौन बैंक शुरू किया है, तो आपसे कहीं पूछे कि हाउस वर्क की ये वर्क योजना किस बैंक ने शुरू किया है, तो एक्सिस बैंक इसका आंसर होगा। चलिए दसवां नंबर क्या है कि भगवान बुद्ध की शयन मुद्रा में सबसे लंबी प्रतिमा कहाँ बनाया जा रहा है? तो दोस्तों सो, मतलब जैसे ये सोते हुए लेटे हुए है ना, ये भगवान बुद्ध की सबसे लंबी जो प्रतिमा आपका ये बिहार के बोध गया में बनाया जा रहा है। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। ओके, चलिए अगला देखें, ये ग्यारह नंबर क्या है दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी के 2021 का सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर का रासेल हेओ फ्लिंट ट्रॉफी किसे प्रदान किया गया? तो ये जो है दोस्तों किसको दिया गया? तो ये अपनी भारत की स्मृति मंधाना को दिया गया है। किसके लिए? तो ये जो है सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर का अवार्ड दिया गया है। कौन सा अवार्ड मिलता है इसमें? आपका जो है रासेल हेहोई फ्लिंट ट्रॉफी मिलता है। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा कि आईसीसी के द्वारा सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर के लिए रासेल हेहोई फ्लिंट ट्रॉफी दिया जाता है, जो कि ये जो है 2021 के लिए किसको मिला है? तो ये जो है स्मृति मंधाना को मिला है और ये जो है 2022 में दिया गया। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। चलिए अगला देखें क्वेश्चन नंबर बारह, और ये सब क्वेश्चन आपका जो बहुत ही ज़्यादा टॉप क्वेश्चन है और इस टाइप का क्वेश्चन ही एग्जाम में आते हैं। चलिए बारह नंबर क्या है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के 2021 का सर्वश्रेष्ठ पुरुष क्रिकेटर, वो आपका जो ग्यारह नंबर क्या था, महिला क्रिकेटर, और, और ये कौन सा है पुरुष क्रिकेटर का कौन सा अवार्ड दिया जाता है? गैरी सोबर्स ट्रॉफी दिया जाता है। और ये इस बार किसको मिला है? ये पाकिस्तान को, ये पाकिस्तान के आपका कौन है, शाहीन अफरीदी को मिला है। मतलब महिला में ये इंडिया को और पुरुष में पाकिस्तान को। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। ओके, महिला के लिए हेओ फ्लिंट ट्रॉफी और पुरुष के लिए गैरी सोबर्स ट्रॉफी। ओके, चलिए अगला देखें क्वेश्चन नंबर तेरह। ये तेरह नंबर क्या है कि आईसीसी के वर्ष 2021 के सर्वश्रेष्ठ ये उदीयमान खिलाड़ी पुरस्कार, यानी कि ये emerging player of the year men, मतलब जैसे पुरुष में किसे दिया गया है? तो ये आपका जानेमन मलान को मिला है। ये आपका कहाँ के हैं? दक्षिण अफ्रीका के खिलाड़ी हैं। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा कि ये emerging player of the year पुरुष में किसको मिला है? तो ये जो है आपका ये जानेमन मलान को मिला है। ओके, अब चलिए देख लेते हैं महिला में किसको मिला। तो ये जैसे महिला में देख रहे हैं कि emerging player of the year का अवार्ड ये आपका जो है फातिमा सना को मिला है पाकिस्तान के। ओके, हाँ, और आपसे ये भी पूछता है कि ये फातिमा सना कहाँ की है, जाने मलान कहाँ का है, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा देश का नाम भी। ओके, हाँ, चलिए अगला देख लें क्वेश्चन नंबर पंद्रह। पंद्रह नंबर क्या है दोस्तों कि आईसीसी के वर्ष 2021 का सर्वश्रेष्ठ ये आपका है वनडे का है ना, ये आपका जो है ODI cricketer of the year का ये महिला में किसे मिला है? तो ये आपका जो है लीजेल ली को मिला है। ये कहाँ की है? दक्षिण अफ्रीका की है। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा, आपसे कहीं भी ये पूछे कि ये मतलब एक दिवसीय खिलाड़ी में सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का अवार्ड किसे मिला, तो ये जो है लीजेल ली को। ओके, चलिए अगला देखें क्वेश्चन नंबर सोलह, और यही आपका जो है सेम क्वेश्चन है, पुरुष में सर्वश्रेष्ठ वनडे खिलाड़ी का अवार्ड पुरुष में किसे मिला है? तो ये आपका जो है पाकिस्तान का बाबर आजम को मिला है। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। ओके, ये सभी का सभी क्वेश्चन आपका जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला देखें क्वेश्चन नंबर सत्रह, आपका सत्रह नंबर क्या है कि भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान पुरस्कार कौन है? तो जैसा कि आप लोग जान रहे हैं भारत रत्न है, है ना। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा, और ये इसलिए दिए हैं कि आपसे जैसे ये पूछ दे दूसरा तीसरा चौथा, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखें। दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म विभूषण है, तीसरा ये सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म भूषण है और ये चौथा सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्मश्री है। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। और प्रथम पूछे तो भारत रत्न है। ओके, हाँ, तो अच्छा से ध्यान में रखिएगा ये। और ये मतलब जैसे इसलिए दिए हैं कि पद्म विभूषण और ये भूषण और ये श्री जो है इस बार सबको दिया गया है, तो आपको वो भी जो है ध्यान में रखना है। ओके, हाँ, तो अठारह नंबर क्या है कि ये 2022 में कितने व्यक्ति को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है? तो ये आपका जो है चार आदमी को दिया गया है। तो आप लोग अच्छा से चारों का चारों नाम आपको अच्छा से ध्यान में रखना पड़ेगा। तो आइए हम लोग देख लेते हैं कि ये जो है चारों नाम कौन सा है। तो ये पहला जो है वो ये सुश्री प्रभा अत्रे हैं, इनको जो है कला के क्षेत्र में मिला है। और ये आपका जो है किस राज्य से आते हैं? तो ये जो है महाराष्ट्र से आते हैं। तो अच्छा से ध्यान में रखिएगा। दूसरे जो व्यक्ति हैं वो आपका जो है श्री राधेश्याम खेमका हैं और मतलब इनकी जो है मृत्यु हो चुकी है, इनको जो है मरणोपरांत मिला है। किस ये क्षेत्र में मिला है? तो ये जो है साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में मिला है और ये उत्तर प्रदेश से आते हैं। ओके, अब आइए ये तीसरे जो हैं वो आपका जो है श्री कल्याण सिंह हैं, इनको भी मरणोपरांत दिया गया है। और किस क्षेत्र में दिया गया है? तो ये आपका जो है पब्लिक अफेयर्स के क्षेत्र में दिया गया है और ये उत्तर प्रदेश से आते हैं। और चौथे जो हैं वो आपका जनरल बिपिन रावत हैं, इनको भी मरणोपरांत दिया गया है। और इनको किस क्षेत्र में दिया गया है? तो ये जो है सिविल सर्विस के क्षेत्र में दिया गया है और ये उत्तराखंड से आते हैं। तो ये जो है चारों का चारों नाम आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। इस चार में से तीन को मरणों उपरांत जो है दिया गया है और एक ही आदमी इसमें से आपका जो है अभी मतलब जीवित हैं, वो सुश्री प्रभा अत्रे हैं महाराष्ट्र में। तो आपसे ये भी पूछे कि चार में से कितने आदमी को मरणोपरांत दिया गया है, तो तीन आदमी को आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। ओके, चलिए अगला देखें क्वेश्चन नंबर उन्नीस कि कितने व्यक्ति को पद्म भूषण दिया गया है? तो सत्रह आदमी को दिया गया है। पद्म ये विभूषण कितने को दिया गया था? चार को। और भूषण कितने को दिया गया? सत्रह को। ओके, तो आप लोग जो है नंबर भी याद रखिएगा और एग्जाम में नंबर भी पूछता है। ओके, अब आपसे कहीं पूछ दे कि पद्मश्री कितने को दिया गया, तो एक सौ सात को, यानी कि आपका जो है चार, सत्रह और एक सौ सात आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। तो इस सत्रह में जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट होगा वो आपको जो है वो भी करवा देंगे। और एक सौ सात में भी ये मतलब जो लगेगा एक इंपॉर्टेंट है आपको वो भी करवा देंगे ज़्यादा से ज़्यादा, तो आप लोग जो ध्यान में रखिएगा। ओके, आइए अब जो देख लें अगला, ये इक्कीस नंबर, आपका इक्कीस नंबर क्या है कि मैक एफी एंटीवायरस सॉफ्टवेयर के संस्थापक कौन थे जिनका निधन हो गया? तो ये आपका कौन थे दोस्तों? तो ये जो है जॉन डेविड मैकेफी थे जिनका निधन हो गया। और ये एंटीवायरस जो है सॉफ्टवेयर का ये स्थापना किए थे, बनाए थे, और उसका सॉफ्टवेयर का क्या नाम था? मैक एफी। जो ये जो लैपटॉप चलाते होंगे, कंप्यूटर जानते होंगे, उनको इस मतलब एंटीवायरस सॉफ्टवेयर के बारे में पता होगा, मैक एफी के बारे में। ओके, आपका जो बहुत ही चर्चित एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है। ओके, चलिए अब अब देखें अगला, अगला आपका क्या है, ट्वेंटी टू नंबर क्या है दोस्तों, किस बैंक ने Arogyam health care business loan शुरू किया है? तो दोस्तों इस बैंक का नाम क्या है? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, जो कि Arogyam health care business loan सेवा शुरू किया है। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। ओके, चलिए अगला देखें ये तेईस नंबर कि दिल्ली सरकार ने दिल्ली खेल विश्वविद्यालय के प्रथम कुलपति किसे नियुक्त किया गया है? और आप मतलब ऐसे भी कह सकते हैं कि प्रथम महिला कुलपति कौन बनी है ये दिल्ली खेल विश्वविद्यालय का, तो वो आपका जो है कर्णम मल्लेश्वरी बनी है। इनका नाम अच्छा से आप लोग जो है ध्यान में रखिएगा। ये आपका भारोत्तोलक है इंडिया के, और ये एग्जाम में बहुत ही क्वेश्चन आता है कि कर्णम मल्लेश्वरी का संबंध किस खेल से है, तो ये भारोत्तोलक है ना, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। चलिए अगला देखें, ये चौबीस नंबर कि किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री कोविड नाइन्टीन परिवार आर्थिक सहायता योजना शुरू किया है? तो ये आपका जो है दिल्ली सरकार शुरू किया है। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा, दिल्ली सरकार मतलब ये आम आदमी पार्टी का जो सरकार है वो। ओके, चलिए ये आपका जो क्वेश्चन नंबर पच्चीस क्या है कि रेबीज़ मुक्त होने वाला देश का पहला राज्य कौन बना? तो ये जो है पहला राज्य कौन बन गया दोस्तों? आपका छोटा सा राज्य गोवा। ओके, तो अच्छा से ध्यान में रखिएगा, ये आपका जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला देखें छब्बीस नंबर। छब्बीस नंबर क्या है दोस्तों? मंगोलिया का सर्वोच्च नागरिक सम्मान the order of polar star किस भारतीय को दिया गया है? तो ये आपका किनको दिया गया है? आर के सब्रवाल को दिया गया है। ये अभी क्या है? तो ये जो है इंजीनियरिंग इंडिया लिमिटेड के अध्यक्ष हैं। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा कि the order of polar star किस भारतीय को दिया गया, तो आर के सब्रवाल को दिया गया। ओके, चलिए अगला देख लें, ये सत्ताईस नंबर क्या है दोस्तों? विदेशी कामगारों के लिए दुनिया का सबसे महंगा शहर कौन बना? तो ये जो है दुनिया का सबसे महंगा शहर कौन बन गया है विदेशी के लिए? तो ये आपका जो है अश्गाबाद है। और ये अश्गाबाद कहाँ है? तो ये तुर्कमेनिस्तान की राजधानी है। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। ओके, चलिए देख लें अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन क्या है दोस्तों कि व्हाट्सएप ने भारत में अपने भुगतान प्रमुख किसे नियुक्त किया है? तो जो है दोस्तों व्हाट्सएप भारत में अपने भुगतान प्रमुख किसे नियुक्त किया है? तो ये जो है मनीष महात्मे को नियुक्त किया है। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। चलिए अगला देख लें उनतीस नंबर। ये उनतीस नंबर क्या है दोस्तों? गोल्डन राइस को रोपण की मंजूरी देने वाला प्रथम देश कौन बना है? तो ये आपका जो है दुनिया का प्रथम देश है दोस्तों जो कि गोल्डन राइस को रोपण की मंजूरी दिया है। ये कौन देश है? आपका जो फिलीपींस। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। ओके, चलिए अगला देख लें, ये क्वेश्चन नंबर तीस। ये तीस नंबर क्या है दोस्तों कि कौन सा देश दुनिया का सबसे बड़ा ये तैरता हुआ सौर ऊर्जा प्लांट स्थापित कर रहा है? तो दोस्तों ये जो है कौन सा देश है? ये आपका इंडोनेशिया है, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा प्लांट स्थापित कर रहा है। तो दोस्तों ये आपका जो है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग अच्छा से रखिएगा याद कि इंडोनेशिया जो है दुनिया का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा प्लांट स्थापित कर रहा है। और इंडोनेशिया अपना जो है मतलब राजधानी भी जो चेंज कर रहा है, मतलब पहले आपका जो है जकार्ता था इसका, अब जो है कालीमंतन हो रहा है ना, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। और ये सभी का सभी क्वेश्चन जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये कोशिश करेंगे कि आपको जो है ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करवाने का। इसमें आपका जो है तीस क्वेश्चन दिए हैं, है ना, तो आप लोग मतलब पहले ये अच्छा से देख लीजिए ये तीसों का तीसों क्वेश्चन।
और फिर से कोशिश करेंगे कि आपका जो है पचास पचास क्वेश्चन करके जो है मतलब डेली दें, जो आपका जो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन ये एग्जाम तक हम करवा पाएँ। ओके, हाँ, आपका मतलब जैसे कोई ये स्पेशल ये टॉपिक पे हो, मतलब जैसे कि ये जो ये ओलंपिक हुआ है तो ओलंपिक से भी जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा वो आपको करवा देंगे, जो खेल कोई हुआ है उससे जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा वो आपको करवा देंगे। मतलब अच्छा अच्छा आपको जो क्वेश्चन ये मतलब एग्जाम तक आपको दे देंगे, जो आपको एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आपको हेल्प होगा। ओके, तो दोस्तों आप लोग अच्छा से तैयारी करें, मेहनत करते रहें और आप ये जो है कोशिश करिएगा कि ये मतलब SSC MTS के एग्जाम में अस्सी से पचासी नंबर आप जो है लाने का, यदि पहले जैसा क्वेश्चन आएगा तो। ओके, अस्सी से पचासी नंबर यदि आप लाइएगा तो आपका जो है हंड्रेड परसेंट जो है सिलेक्शन पक्का रहेगा। ओके, हाँ, तो दोस्तों मिलते हैं एक अच्छा से न्यू वीडियो लेकर, तब तक के लिए धन्यवाद, जो है नमस्कार। आप जो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। ओके।